नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
टाइटेनिक जहाज के मलबे को दिखाने गई टाइटन सबमरीन का मलबा छह दिन बाद बुधवार को मिल गया। इसे कई टुकड़ों में कनाडा के सेंट जॉन पोर्ट पर लाया गया। 18 जून को यह सबमरीन अटलांटिक महासागर में 12,000 फीट नीचे गई थी। इसके बाद लापता हो गई। चार दिन बाद 22 जून को इसका मलबा टाइटेनिक जहाज से 1600 मीटर दूर मिला था। इसमें चार टूरिस्ट और एक पायलट सवार था। जांच के बाद विशेषज्ञों ने अनुमान लगाया कि हादसा विस्फोट की वजह से हो सकता है। एक न्यूज एजेंसी के मुताबिक यूएस कोस्ट गार्ड के अधिकारियों ने सबमरीन के मलबे में मानव अवशेष मिलने की बात कही है। इन अवशेषों को मेडिकल टीम के पास जांच के लिए भेजा जाएगा। बीबीसी के मुताबिक पनडुब्बी के मलबे में लैंडिंग फ्रेम, रियर कवर सहित पांच हिस्से बरामद किए गए हैं। कोस्ट गार्ड ने बताया कि पनडुब्बी का काफी सारा मलबा अभी टाइटेनिक जहाज के पास है, उसे भी जल्द ही निकालने की कोशिश की जाएगी। पनडुब्बी के मलबे की फॉरेंसिक जांच कर ये पता लगाने की कोशिश की जाएगी कि उसमें विस्फोट क्यों हुआ था।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।